हेलो फ्रेंड्स, आज है एटीन जनवरी और क्लाउडी वेदर है और मुझे आज कुछ अच्छा नहीं लग रहा था। वैसे इतनी ठंड है और कुछ करने की मन भी नहीं था, फिर भी घर का जो काम होता है वो तो करना ही पड़ता है, तो मैंने कर लिया है। उसके बाद बैठी हुई थी, आ, सोच रही थी क्या करना है। फिर आ, आ, मन भी ठीक नहीं था, तो मेरा मन ठीक करने के लिए मैं हमेशा मेरे प्लांट के पास आती हूँ और मेन मन मेरा बिल्कुल ठीक हो जाता है। तो मैं जब balcony garden में आई तो मुझे लगा कि क्लीनिंग का काम करते हैं, तो मैंने काम करना स्टार्ट भी कर दिया था और फिर मैंने सोचा था कि यही आज आपके साथ थोड़ा सा मैं शेयर करूँ। तो क्लाउडी वेदर था और थोड़ा बारिश की बूंदें भी सुबह की टाइम गिरा भी था। और ये देखिए, तो सूखे पत्ते को हटाना, येलो लीव्स को हटाना जब मैं क्लीनिंग का काम करती हूँ, और मिट्टी को गुड़ाई करना, फिर अच्छे से झाड़ू लगा के मॉपिंग करके फिर प्लांट को अपनी अपनी जगह पे रख देना। और ये मैं हमेशा करती हूँ, आपको पता है, तो आज भी कर रही हूँ। तो क्लीनिंग का काम जब मैं करती हूँ तो फिर से दिखाती हूँ, हो, क्योंकि होता है कि बहुत बार ऐसा होता है कि हमारे चैनल में नए नए फ्रेंड्स जुड़ते हैं, आते हैं, हमारे वीडियोस को देखते हैं, तो हमारी वीडियो को देखकर हो सकता है कि किसी के मन में फिर से ये मतलब वो भी इंस्पायर हो जाए कि उन्हें भी क्लीन रखना है गार्डन। तो इसीलिए यही सोच के मैं क्लीनिंग का काम जब करती हूँ तो मैं फिर से आपसे शेयर करती हूँ। तो यही सोच के आज भी मैं शेयर कर रही हूँ। तो ये देखिए, हमेशा मुझे बहुत ही अच्छा लगता है फ्रेंड्स जब मैं प्लांट के पास रहती हूँ और क्लीनिंग का काम मैं करती हूँ। तो मेरा balcony garden है छोटा सा, लेकिन बहुत सारे प्लांट्स मैंने रखा भी है। तो जब मैं क्लीनिंग का काम करती हूँ, यहाँ पे प्लांट को रखती हूँ एक एक क्लीन करके, और फिर उसके बाद मैं ये जगह को फिर पूरी तरह से क्लीन करके फिर प्लांट्स को रख देती हूँ। और ये लक्की बम्बू है जो मैं ये एक आ, मतलब आ, मेरे आ, पानी में लगा हुआ है, तो एक ख़राब होने लगा था तो उसी को ही मैंने मिट्टी में लगा दिया था, तो वो ग्रो हो चुका है। और स्पाइडर प्लांट पे देख सकते हैं, इस तरह से बहुत आ, मेरे प्लांट में ना सूखे पत्ते हो गए हैं, क्योंकि क्रिसमस के टाइम न्यू ईयर के लिए ना हम आ, जो लाइटिंग का काम किए थे ना, तो मेरे balcony garden में भी आ, बहुत सारे लाइट्स हम लगवाए थे, तो इसीलिए ठीक से मैं क्लीनिंग का काम नहीं कर पाई थी, तो वो मैंने हटा दिया है लाइट्स को। इसीलिए मैं फिर से ये इतना मतलब इसीलिए कुछ दिन से जब मैं क्लीनिंग का काम नहीं कर पाई तो ऐसे सूखे पत्ते हो गए हैं। और जिन सब प्लांट्स में सूखे पत्ते होते हैं ऊपर से थोड़ा, तो मैं वो कट कर देती हूँ पूरी तरह से, प्ला मतलब लीव्स को नहीं हटाती हूँ, ठीक है।
तो देखिए थोड़ा थोड़ा करके आपको मैं दिखा रही हूँ मैंने क्या किया है। तो ये जो वॉन्डरिंग जू के प्लांट है, ये बहुत ही लंबा हो चुका था, नीचे की तरफ़ ट्रेल कर रहा था। और मैं ये जो पॉट में मैं लगा, ये हैंगिंग प्लांटर नहीं है तो ये हैंगिंग प्लांटर में ज़्यादा सुंदर लगता है। तो मैं फिर से जब भी ये बहुत लंबा हो जाता है तो मैं फिर से कटिंग करके मैं लगा देती हूँ। ठीक है तो ऊपर से मैंने कट किया है और नीचे से देखिए जो कटिंग्स है, दो पत्ते को हटा दिया है और इस तरह से मैंने लगा दिया है। ऐसा एक छोटा सा कटिंग्स अगर इस प्लांट की मिल जाता है ना तो इसी एक छोटे से कटिंग से हम ढेर सारे प्लांट बना सकते हैं। ये बहुत ही ईजी ग्रोइंग प्लांट है। तो ऐसे मैंने बहुत सारे कटिंग्स को लगा दिया है और जो भी बाकी जो प्लांट्स मेरे थे वो वो सबको मैंने हटा दिया था। क्योंकि फ्रंट गार्डन में भी इसके प्लांट मेरे पास है। तो हमेशा मैं इस तरह से इसे कटिंग करती हूँ और जब बड़ा हो जाता है, लंबा हो जाता है तो फिर से मैं इसे कटिंग से प्रोपोगेट कर लेती हूँ। और जो भी ये लीव्स वगैरह जो भी होता है, आपको पता है कि मैं नहीं फेंकती हूँ, मैं कॉम्पोस्ट बनाती हूँ। तो इस तरह से पूरी तरह से अच्छी तरह से सारे प्लांटर को मैंने क्लीन कर लिया था, सूखे पत्ते को, येलो लीव्स को हटाया था। और जब मैंने क्लीनिंग का काम ख़त्म किया था आ, उसके बाद मतलब ख़त्म होने ही वाला था सारे प्लांटर को यहाँ पे मैं रख रही थी उसके बाद बारिश शुरू हो गई ठीक है। और बारिश की आवाज़ें भी आपको सुनाई दी। मैं थोड़ा बारिश की आवाज़ें सुनाने के लिए वो साउंड को मैंने म्यूट किया नहीं था और उसके बाद म्यूट करके ही वॉइस दिया है नहीं तो आपको पूरा आवाज़ ही आपको मतलब ये सुनने में अच्छा नहीं लगता। तो बहुत ज़्यादा बारिश हो रही हुई है आज हमारे यहाँ भी। और क्लीन करने के बाद मेरा गार्डन इतना अच्छा लगता है मुझे देखने के लिए मतलब देखना। और देखिए कितना क्लीन हो गया है, क्योंकि मैं बहुत ही अच्छी तरह से क्लीन करती हूँ। और फ्रेंड्स, ये जो दो प्लांटर है मेरे येलो प्लांटर में, हैंगिंग प्लांटर है, मैंने नया लिया है। और ये जो इम्पेशंस के प्लांट है ना, मैं मिट्टी के पॉट में मैं लगाई थी, फ्रंट गार्डन में मेरे था, तो मैंने इस हैंगिंग दोनों प्लांटर में मैंने लगा दिया है। बाद में इसे भी मुझे हैंग करना है, तो फ़िलहाल मैं ऐसे रख रही हूँ, बाद में मैं हैंग कर दूँगी। तो ये देखिए यहाँ पे भी बहुत सारे हैंगिंग प्लांटर है, तो वहाँ पे ही मैं बाद में हैंग करने वाली हूँ। तो बस यही आज आपके साथ शेयर करना था मेरा ये प्लांट, और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना फ्रेंड्स। Okay bye.